दोस्तों नमस्कार, मैं जगन्नाथ गौतम, Desh Rojana यूट्यूब मंच पर आपका स्वागत है। दोस्तों, भाजपा भारत की सभी अन्य पार्टियों के इतर अपने आप को अलग बताती रही है और उसने चुनाव जीतने के लिए कांग्रेस के परिवारवाद के खिलाफ भीषण अपना विरोध जताया, अभियान चलाया, चाहे वो उत्तर प्रदेश में अखिलेश यादव की सपा पार्टी हो, यानी जितनी भी क्षेत्रीय पार्टियां हैं उनको परिवारवादी, घोर परिवारवादी घोषित किया कि ये केवल अपने परिवारों का भला सोचती हैं, अपने परिवार के लोगों को टिकट देती हैं और मात्र भाजपा ऐसी है जो परिवारवादी नहीं है और वो अपने नेताओं के रिश्तेदारों को टिकट नहीं देती, परिवारवाद को बढ़ावा नहीं देती, घोर विरोध करती है और परिवारवाद के खिलाफ ही भाजपा चलती है। हालांकि इसके कई बहुत सारे कारण हैं, पूर्व में रहे हैं, लेकिन दोस्तों भाजपा ने हरियाणा में चुनाव जीतने के लिए अपने सारे सिद्धांत खूंटी पर टांग दिए हैं। कांग्रेस के पीछे, राहुल गांधी के पीछे परिवार, घोर परिवारवाद का आरोप लगाने वाला भाजपा हाईकमान अब परिवारवाद के आगे हथियार डाल चुका है और जो भाजपा के सूत्रों से खबरें मिल रही हैं उनसे पता चल रहा है कि bjpharyana में चुनाव जीतने के लिए, पार्टी को बहुमत में लाने के लिए, तीसरी बार सत्ता में लौटने के लिए कुछ भी करने को तैयार है और उसे इन चुनावों में नेताओं के चाहे बेटा हो, बेटी हो, भतीजा हो, रिश्तेदार हो, उससे भी कोई परहेज नहीं होगा। बशर्ते किसी भी नेता का बेटा, बेटी, भतीजा, रिश्तेदार बस जिताऊ उम्मीदवार होना चाहिए। उन्हें इस बात से अब कोई लेना देना नहीं है कि वो परिवारवाद के खिलाफ रही है, अब वो परिवारवाद के हक में आ गई है। दोस्तों, वक्त जो ना करवा दे, जिस सिद्धांत के सहारे ये परिवारवाद के खिलाफ अभियान चला के सत्ता में आती रही और अब सत्ता में आने के लिए भाजपा परिवारवाद की शरण में पहुंच चुकी है। माना जाता है कि हरियाणा में एक दर्जन से ज्यादा नेता अपने परिवार वालों को टिकट दिलाना चाहते हैं। आप जानते हैं कि raoinderjitsingh जो भाजपा के नेता हैं और केंद्रीय मंत्री हैं, वह अपनी बेटी को टिकट दिलाने के लिए रात दिन एक किए हुए हैं और यहां तक कि उन्होंने कहा है कि यदि उनकी बेटी को टिकट नहीं मिला, उसे नहीं दिया गया, तो वो भाजपा भी छोड़ सकते हैं। चर्चाएं तो उनके कांग्रेस में जाने की भी हैं। लेकिन दोस्तों, raoinderjitsingh को मना लिया गया है और raoinderjitsingh ही नहीं बल्कि जो भाजपा में कई उम्मीदवार, कई नेता जो दूसरी पार्टियों से आए हैं या भाजपा में हैं, एक दर्जन से ज़्यादा नेता अपने रिश्तेदारों को टिकट दिलाना चाहते हैं। इसमें अभी हाल में ही में कांग्रेस से भाजपा में आई किरण चौधरी अपनी बेटी को, श्रुति चौधरी को, केंद्रीय मंत्री krishanpalgurjar अपने बेटे देवेंद्र चौधरी को और, और सांसद धर्मवीर कुलदीप बिश्नोई अपने अपने पुत्रों के लिए, तो रमेश, रमेश कौशिक अपने भाई के लिए, विधानसभा अध्यक्ष ज्ञानचंद गुप्ता अपने भतीजे के लिए टिकट मांग रहे हैं। रिश्तेदारों के लिए टिकट मांगने वाले ऐसे नेताओं की संख्या एक दर्जन से भी ज़्यादा हो चुकी है। और माना जा रहा है कि ऐसे रिश्ते मतलब नेताओं के रिश्तेदारों को सभी को टिकट दिया जा सकता है, बशर्ते वो जीतने वाले हों। तो वैसे भी दूसरा एक और वजह बताई गई है कि जो 40 उम्मीदवार भाजपा के जीते थे, यानी जो सिटिंग एमएलए हैं, उनमें से कई मंत्री भी हैं, लेकिन भाजपा के सर्वे में वो अपने क्षेत्र में कमजोर हैं, उस क्षेत्र की जनता उनसे खुश नहीं है, उनके खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी है, या जातीय समीकरण सिटिंग एमएलए के हक में नहीं है, तो ऐसे सिटिंग एमएलए या मंत्री जो भी हैं उनके भी टिकट काटी जा रही है। ये फैसला हो चुका है और इनकी संख्या 15 से 20 हो सकती है। तो दोस्तों, भाजपा हाईकमान हरियाणा में चुनाव जीतने के लिए अब कुछ भी करेगा, सिद्धांतों से उसका अब कोई लेना देना नहीं है। बस जो जो उम्मीदवार जीत की गारंटी दे और जो उनके सर्वे में जीतने वाला उम्मीदवार है वो उसी को टिकट देंगे, बेशक वो इंपोर्टेड उम्मीदवार ही क्यों ना हो। आप इंपोर्टेड से समझ रहे हैं कि भाजपा में हरियाणा में तो ना उसके वर्कर हैं और ना ही उसके नेता रहे हैं। bjpharyana में तो एक दशक पहले दूसरी पार्टियों की पिछलग्गू हुआ करती थी, चाहे वो बंसीलाल की पार्टी रही हो, चाहे चौटाला की पार्टी रही हो। और इसलिए जब माहौल बना नरेंद्र मोदी जी के आने के बाद, तो उनके पास टिकट देने के लिए भाजपा के कार्यकर्ता नेता नहीं थे। इसीलिए भाजपा से, कांग्रेस से, इनेलो से, अन्य पार्टियों से इंपोर्ट कर कर नेता लाए गए और टिकट दिया गया, तब पार्टी हरियाणा में सत्ता में लौटी। तो दोस्तों, ये बात तो राष्ट्रीय स्तर पर भी स्थापित हो चुकी है कि भाजपा के देश भर में कार्यकर्ता नहीं है, नेता नहीं है। इसीलिए दूसरी पार्टियों के नेताओं को, सांसदों को, विधायकों विधायकों को भाजपा हाई कमान तोड़ तोड़ कर लाता है, उन्हें टिकट देता है या जीते हुए विधायकों को साम दाम दंड भेद से दूसरी पार्टी के विधायकों को लाता है और अपनी सत्ता कायम करता है। तो ये तो भाजपा का सिद्धांत रहा कि दूसरी पार्टी के नेताओं को लाओ और सत्ता बचाओ या सत्ता में आओ। तो ये केवल हरियाणा की कहानी नहीं है। अब आने वाली जितनी भी विधानसभा चुनाव हैं, उन सभी में भाजपा हाईकमान परिवारवाद की नीति को खूंटी पर टांग रहा है। बस भाजपा सत्ता में लौटनी चाहिए। तो दोस्तों, ये था मेरा आज का मुद्दा कि भाजपा अब परिवारवाद का विरोध करने वाली पार्टी नहीं रही, बल्कि उसने भी परिवारवाद के सामने हथियार डालकर परिवारवाद को अपना लिया है। और देखने की बात यह है कि परिवारवाद को अपनाने से क्या उसे वो फायदा मिलने वाला है जिसकी वो उम्मीद कर रही है? तो फायदा मिलेगा या नहीं मिलेगा? तो दोस्तों, ये तो चार अक्टूबर को ही पता चलेगा जब हरियाणा में वोटों की गिनती होगी। तो दोस्तों, देखते रहिए Desh Rojana. मिलते हैं कल फिर नए एपिसोड में नए मुद्दे के साथ। जय हिंद, जय भारत, जय संविधान।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएँ।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।